हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope so बहुत अच्छे होंगे। मैं प्रिया मल्होत्रा आप सबका स्वागत करती हूं आज एक और बार फिर 18 अगस्त current affairs में। इससे पहले हम लोगों ने कल के current affairs किए थे, अगर आप लोगों ने नहीं किए हैं तो एक बार वो वाली वीडियो जाके आप लोग देख लीजिए, जिसके अंदर सारे current affairs इंक्लूड किए गए हैं और उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो क्विज जो है आप लोगों का टेलीग्राम ग्रुप के अंदर करवा दिए गए हैं। अगर किसी ने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो वो उसको इस पीडीएफ के लास्ट में उसका लिंक मिल जाएगा, वो सर्च कर लेना या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। उसके अंदर टारगेट जो बैच चल रहा है अभी Delhi Police के लिए चल रहा है, जिसके अंदर हंड्रेड प्लस स्टूडेंट्स हैं जो उनको टारगेट्स दिए जाते हैं डेली और क्विज कराए जाते हैं एग्ज़ाम लेवल के। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज के current affairs से। सबसे पहली जो हमारी current affairs हैं, पहले हम बात कर लेते हैं कल का एक क्वेश्चन रहता है, question of the previous day, ये हमने स्टडी किया था। Who is the lieutenant governor of Jammu and Kashmir, कौन बने हैं? मनोज सिन्हा जी। ठीक है, इससे पहले कौन थे? गिरीश चंद्र मुर्मू जी, जो अभी क्या बन गए हैं? Controller and auditor general of India. वो क्या काम करते हैं? गवर्नमेंट जो भी एक्सपेंसेस करती है उन सारी चीज़ों का लेखा जोखा किसको प्रस्तुत करते हैं? हमारे प्रेसिडेंट साहब यानी राष्ट्रपति जी को, वो सारी रिपोर्ट प्रेजेंट करते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। फर्स्ट न्यूज़ जो है वो क्या है? गो एयर ने अपॉइंट किया है कौशिक खोना जी को नया सीईओ गो एयर का। इससे पहले कौन थे? विनय दुबे जी। तो आप लोगों के लिए यही मेन इंपॉर्टेंट न्यूज़ है इसमें से। और ये जो है थर्टी टू इयर्स का एक्सपीरियंस है इनको कॉर्पोरेट के अंदर। गो एयर का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई महाराष्ट्र में। गो एयर के फाउंडर कौन है? जहांगीर वादिया जी। और इसकी स्टैब्लिशमेंट कहाँ हुई थी? 2005 में। ठीक है, इसमें से क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं आप लोगों के? गो एयर ने नया सीईओ किसको नियुक्त किया है? कौशिक खोना जी को। इससे पहले कौन थे? विनय दुबे जी। गो एयर का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई महाराष्ट्र में। गो एयर के फाउंडर कौन है? जहांगीर वाडिया जी। और इसकी स्टैब्लिशमेंट कब हुई थी? 2005 के अंदर। ये आप लोगों के लिए हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए लिखा हुआ है, वो एक बार इसमें से रीड कर लेंगे। ये पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी। आप लोगों को नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि current affairs आप कितना लिख लोगे, current affairs आप लोगों को माइंड में याद रखना है, तो उसके लिए आप लोग को ये पीडीएफ मिलेगी। वीडियो से आप स्टडी कीजिए और पीडीएफ से इसको रिवाइज कीजिए बार बार और क्विज से क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, ऑटोमेटिकली current affairs आपकी इंप्रूव होनी स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ क्या है? यूएस के प्रेसिडेंट जो हैं डोनाल्ड ट्रंप जी, उनके छोटे भाई हैं रॉबर्ट ट्रंप, उनकी डेथ हो गई है, वो एक्सपायर हो गए हैं आईसीयू के अंदर, वो भर्ती थे कुछ टाइम से। और उनको जो है किस नाम से भी जाना जाता था? नाइस ट्रंप के नाम से भी जाना जाता था। वो बिजनेस, फैमिली बिजनेस को देख रहे थे और टॉप एग्जीक्यूटिव थे ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो इसके अंदर क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं आप लोगों के लिए?
डोनाल्ड ट्रंप के छोटे भाई का क्या नाम था जो रिसेंटली जो है पास हो गए हैं? रॉबर्ट ट्रंप। किसको नाइस ट्रंप के नाम से जाना जाता था? रॉबर्ट ट्रंप को। और वो क्या करते थे? फैमिली बिजनेस जो है हैंडल करते थे, ठीक है। ये आप लोगों के लिए हिंदी में लिखा हुआ है, ठीक है, इसको आप लोग एक बार रीड कर लेना अच्छे से। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं जो फॉर्मर क्रिकेटर थे, इंडियन क्रिकेटर और यूपी के अंदर मिनिस्टर भी थे, कैबिनेट मिनिस्टर थे योगी आदित्यनाथ के अंडर, चेतन चौहान जी, वो भी क्या हो गए, पास हो गए हैं। 73 की एज थी उनकी, कोरोना वायरस की वजह से, कोविड नाइन्टीन की वजह से। ये ऑलरेडी जो है मल्टीपल ऑर्गन इनके फेल हो चुके थे, इसकी वजह से पहले से बीमार थे और अभी कोविड नाइन्टीन की वजह से यानी कोरोना वायरस की वजह से इनकी डेथ हो गई है। तो भगवान इनकी आत्मा को शांति दे। इन्होंने क्या काम किया था, ये कहाँ पे मिनिस्टर थे? यूपी के अंदर। कहाँ पे? Minister of Sainik welfare, home guards, PRD and civil services, ये सारी चीज़ें इनके अंडर थी। तो आप लोगों से ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा। तो कौन थे वो? चेतन चौहान जी। क्या किया था इन्होंने इंडिया के लिए? फॉर्मर इंडियन क्रिकेटर भी रह चुके हैं। 40 टेस्ट मैच जो है इन्होंने खेले थे, जिसके अंदर दो हज़ार चौरासी रन इन्होंने बनाए थे, 16 हाफ सेंचुरीज बनाई थी, ठीक है। ये हिंदी में लिखा हुआ है। नेक्स्ट चलते हैं। इंडियन आइडल आप लोगों ने देखा होगा, नेहा कक्कड़ जी भी जज थी और बहुत सारे जज थे। उसके अंदर शाह शाहजान मुजीब जो थे उनको फर्स्ट एम्बेसडर जो है बना दिया गया है, किसका? अलीगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का, ठीक है। किस लिए? स्वच्छ भारत अभियान के लिए, ये कैंपेन चलाने के लिए। ये ऑलरेडी मुजीब जो है क्या काम करते हैं, म्यूजिक डायरेक्टर भी हैं और बाय प्रोफेशन कंपोजर भी रह चुके हैं। मतलब एक तरीके से सिंगर, प्लेबैक सिंगर का काम करते हैं। ये सीज़न 11 में आए थे इंडियन आइडल के और अब ऑस्कर के लिए भी इनको नॉमिनेट किया गया था। अभी क्या बना दिया इनको, अलीगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का ब्रांड एम्बेसडर जो है वो बना दिया गया है। और किस पर्पस के लिए? स्वच्छ भारत अभियान कैंपेन के लिए, ठीक है। ये हिंदी में लिखा हुआ है। Indian Idol fame Shahjahan Mujeeb ने अलीगढ़ नगर निगम के पहले ब्रांड एम्बेसडर के रूप में हस्ताक्षर किए हैं, वो बन गए हैं। संगीत निर्देशक हैं, संगीतकार भी हैं और सीजन 11 के फाइनलिस्ट हैं और ऑस्कर के लिए नॉमिनेटेड हैं प्लेबैक सिंगर, ठीक है। आगे चलते हैं। इंडिया ने जो है ब्रिक समिट जो था ब्रिक नेशंस का, उसमें ड्रग जो होते हैं नशे से बचने के लिए एक मीटिंग आयोजित की गई जिसके अंदर फोर्थ मीटिंग थी ये ब्रिक्स नेशंस की, जिसके अंदर एंटी ड्रग वर्किंग ग्रुप जो है वो अभी हेल्ड हुआ था। उसके अंदर सारी जो रियल टाइम पे इस टाइम पे सिचुएशंस हैं ड्रग की, तो वो सारी चीज़ें इसके अंदर बताई गई थी। और हमारा इसमें से और क्या क्वेश्चन बनता है, डायरेक्टर जनरल कौन है नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के, राकेश अस्थाना जी, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आप लोगों से क्या पूछा जाता है, ब्रिक्स नेशंस के बारे में डिटेल। तो ये आज का आप लोगों का होमवर्क है, इसको नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे कि ब्रिक्स नेशन के अंदर क्या-क्या आते हैं और किस तरीके से ये सारी चीज़ें वर्क करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, ये हिंदी में लिखा हुआ है। नेक्स्ट है, इसरो ने जो है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने चंद्रयान टू जो भेजा हुआ था अपना सैटेलाइट, उसके अंदर से एक मून कार्टर जो है वो कैप्चर किया, एक तस्वीर मिली है जिसका नाम उन्होंने क्या रख दिया, विक्रम साराभाई, ठीक है। ये इस तरीके की इमेज आप लोगों को देखने को मिली है। ये जो है साराभाई सेंटर जो है अराउंड 250 से 300 किलोमीटर ईस्ट में है क्रेटर के, और अपोलो 17 और लूना 21 जो मिशन जहाँ पे लैंड हुए थे उससे 250 से 300 किलोमीटर जो है ये थोड़ा दूर है ईस्ट के अंदर, इस डायरेक्शन के अंदर। ये किस लिए मिशन हुए थे आप लोग को पता है? चाँद पे जाने के लिए मिशन हुए थे, अमेरिका ने, रूस ने, हर जगह ने लॉन्च किया था। तो इंडिया ने भी जो है चंद्रयान टू लॉन्च किया था। और साराभाई जो है, विक्रम साराभाई जो है, वो उनको क्या कहा जाता है, फादर बोला जाता है इंडियन स्पेस प्रोग्राम का। ऐसा क्यों बोला जाता है? आज का सेकंड होमवर्क, फर्स्ट होमवर्क है ब्रिक्स नेशन के बारे में स्टडी करना, सेकंड होमवर्क है विक्रम साराभाई के बारे में डिटेल्स जानना। इसको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये हिंदी में लिखा हुआ है। नेक्स्ट है इंडियन railway जो है कंस्ट्रक्ट करने जा रहा है वर्ल्ड का, यानी संसार का सबसे बड़ा जो है ब्रिज एक बनाने जा रहे हैं। कहाँ पे? रिवर लजाई मणिपुर के अंदर, ठीक है। इजाई एक पुल बनाना जा रहे हैं सबसे लंबा वर्ल्ड का, यानी संसार का, कहाँ पे? मणिपुर के अंदर। उसकी जो हाइट होगी वो कितनी होगी? 141 मीटर। और इसकी टोटल लेंथ कितनी होगी? इसकी लंबाई होगी 703 मीटर। मतलब ये सारे संसार का, पूरे वर्ल्ड का सबसे लंबा जो है ब्रिज बनने जा रहा है इंडियन railway के द्वारा। कहाँ पे बनाया जा रहा है? मणिपुर में। तो आप लोगों का सेकेंड होमवर्क क्या है? मणिपुर के स्टैटिक फैक्ट आज आप लोगों को लर्न करने हैं। ये भी हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्लास से हम क्या करेंगे, जैसे जो जो होमवर्क मिला है पहले क्वेश्चंस करके लास्ट में प्रीवियस डे के सारे क्वेश्चंस एक बार कवर कर लेंगे जो जो होमवर्क में आप लोग को दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हिंदी में लिखा हुआ है।
अब गवर्नमेंट, नितिन गडकरी जी ने क्या बोला है, गवर्नमेंट जो है पाँच करोड़ जॉब जो है वो क्रिएट करेगी कहाँ पे, एमएससी, एमएसएमई सेक्टर के अंदर, ठीक है, मीडियम स्मॉल एंटरप्राइजेस के अंदर। उसके अंदर क्या होगा, सिक्सटी परसेंट एक्सपोर्ट की फोर्टी एट परसेंट क्रिएट करेगी फाइव करोड़ जॉब अगले आने वाले पाँच सालों के अंदर। नितिन गडकरी जी क्या है, हमारे मिनिस्टर हैं एमएसएमई के। और ये कहाँ पे इन्होंने ये बात बोली है, स्वावलंबन ई समिट हुआ था 2020, जिसके अंदर थीम क्या रही थी, लेट्स इंडोर्स डेवलपमेंट, ठीक है। नेक्स्ट इसी का वर्जन जो है हिंदी में देख लेते हैं। ये है सरकार का लक्ष्य जो है एमएसएमई एक क्षेत्र में पाँच करोड़ नौकरियां पैदा करना है। ये कहाँ पे बात बोली है नितिन गडकरी जी ने, स्वावलंबन ई समिट हुआ था 2020, उसके अंदर इन्होंने ये बात बोली है कि पहले 48 परसेंट से बढ़ा के निर्यात को 60 परसेंट कर दें, जिससे आने वाले पाँच सालों में पाँच करोड़ नौकरियां जो हैं वो पैदा हो जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागालैंड गवर्नमेंट ने जो है लॉन्च किया है yellow chain centralise e commerce platform. कब किया था? ये भी 15 अगस्त में किया था। हाल ही में ये हमने प्रीवियस न्यूज़ में कवर नहीं किया था, तो इसलिए मैंने इंक्लूड कर लिया, सो that कोई भी न्यूज़ जो है हमारी छूटनी नहीं चाहिए। और डिटेल में उसको ऐसे करना है कि उसका स्टैटिक एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, आपने क्वेश्चन प्रिपेयर किया, जीके स्टैटिक होता है वो भी आप लोगों का जो है करंट से रिलेटेड होता है, यानी कनेक्टेड होता है कहीं ना कहीं से, ठीक है। अभी यहाँ देख लेते हैं इन्होंने क्या किया है। इसके अंदर लोकल बिजनेस और एंटरप्रेन्योरशिप को जो है बढ़ावा देने के लिए ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म यानी ऑनलाइन एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया जिसका नाम क्या है, येलो चेन, जिसके अंदर जो भी सेलर्स हैं वो रजिस्टर कर लेंगे अपने प्रोडक्ट्स इसके साथ, और जो बायर्स हैं वो यहाँ से प्रोडक्ट को एक्सेस कर सकते हैं। यानी एक तरीके का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन शॉपिंग जैसा है, ठीक है, जहाँ पे एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर दिया है बिजनेसमैन को और जो कस्टमर्स हैं उनको। अब इसके स्टैटिक फैक्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नागालैंड के सीएम कौन है, नेप्यू रियो, और गवर्नर कौन है, आर एन रवि जी, और कैपिटल क्या है, कोहिमा। तो इस तरीके से आप लोगों से क्वेश्चन क्या पूछ लिया जाएगा, नागालैंड के सीएम कौन है, तो आप लोग भौचक के रह जाओगे, मैम इतने सारे थोड़ी ना करने, इसी तरीके से सेम कंट्रीज का हिसाब होता है। जो जो चीज़ें करंट में रहती हैं सिर्फ उसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जामिनर, ताकि वो ये चेक करता है कि आप लोग अवेयर भी हो कि नहीं चीज़ें जो चल रही हैं आपके आसपास, ठीक है। ये हिंदी में है। नेक्स्ट बात करते हैं, पीएनबी ने जो है कैंपेन लॉन्च किया है डिजिटल बैंकिंग को बढ़ाने के लिए, जिसका नाम क्या है, डिजिटल अपनाएं, जिसके अंदर बैंक जो है पाँच रुपये जो है पीएम, एक सेकेंड, इसके अंदर क्या है, पीएनबी ने लॉन्च किया है डिजिटल अपनाएं। उसके अंदर सबसे पहले जो कंट्रीब्यूशन कर किया गया है रुपीज़ पाँच का किया गया, कहाँ पे? पीएम केयर फंड के अंदर। किस बेसिस पे? फर्स्ट ट्रांजैक्शन एक्टिवेट करने के लिए रुपए डेबिट कार्ड से या फिर पीओएस से। ये कैंपेन कब तक वैलिड रहेगा? 31 मार्च 2021 तक। आप लोगों के लिए एक और होमवर्क, पीएनबी के बारे में डिटेल आप लोग बताएंगे, उसके मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है और इसकी टैगलाइन क्या है, ठीक है। इस तरीके से आप लोगों ने current affairs को कवर करते हुए चलना। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी, नेक्स्ट न्यूज़ है यूनिवर्सल सोम्पो ने जनरल इंश्योरेंस ने पार्टनरशिप की है किसके साथ? Bombay stock exchange Ebix insurance broking private limited के साथ। ये क्या करते हैं, बेसिकली शेयर्स का काम होता है। अभी ये क्या, किस पर्पस के लिए एक ये साथ में आए हैं, इनका मोटो क्या है, to sell general insurance product, मतलब इंश्योरेंस के जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के, वो इसके थ्रू जो है उनको सेल किया जाए। प्रेजेंटली जो है बीएसई ईबिक्स के अंदर 7200 जो है रजिस्टर्ड पीओएस पर्सन है, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ के अंदर क्या बोला है, एनएसई जो है उसने आईआईएम बेंगलोर के साथ एक प्लेटफॉर्म ऑफर किया है फॉर इन्वेस्टर education, education के लिए इन्वेस्ट करने के लिए एनएसई ने कहाँ पे, आईआईएम बेंगलोर के अंदर। इसमें क्या होगा, सेबी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नागेंद्र प्रकाश जी ने online investor education resource centre बताया है और इसका जो है किसके साथ वेंचर हुआ है, NSE investor protection fund trust का आईआईएम बेंगलोर के साथ। एनएसई क्या है, first dematerialise electronic exchange of India है, ठीक है। इसमें बेसिकली आप लोग को सिंपल जो ज़्यादा हाई फाई न्यूज़ आप लोगों से नहीं पूछी जाती है, सिर्फ इतना ये ज़्यादा यूपीएससी पर्पस के लिए हो जाता है, तो जितना आप लोग को बोला जाए उतना ही स्टडी करना है। इसके अंदर किस किस ने हाथ मिलाया है, एनएसई और आईआईएम बैंगलोर ने। किस पर्पस के लिए, इन्वेस्टर education के लिए। सेबी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन है, नागेंद्र प्रकाश जी, जिसके अंदर ये क्या करेंगे, online investor education resource centre बनाएंगे एक साथ मिलके दोनों कंपनीज, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं ईयू, यूरोपियन यूनियन जो है उसने क्या किया, लॉन्च किया है वन मिलियन यूरो का प्रोजेक्ट, कहाँ पे, महाराष्ट्र के अंदर और ओडिशा के अंदर। किस पर्पस के लिए, वुमेन्स को स्किल प्रोवाइड कराने के लिए हाउसिंग सेक्टर के अंदर, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। उड़ीसा और महाराष्ट्र में किसने किया, यूरोपियन यूनियन ने। किस पर्पस के लिए, वुमेन्स को स्किल करने के लिए हाउसिंग सेक्टर के अंदर। इसकी थीम क्या है, हैबिटेट फॉर ह्यूमैनिटी, ठीक है।
It will train three thousand women in plumbing, electric fitting, masonry, मतलब जो भी सारे काम होते हैं घर के, उन सारी चीज़ों के अंदर ये इनको ट्रेन करेंगे। इसके लिए कितना खर्च होगा? वन मिलियन यूरो प्रोजेक्ट इसके लिए, और चार डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र और उड़ीसा के इसके अंदर रन किए जाएंगे, ठीक है। ये किस पर्पज़ के लिए चलाई गई है? Not for profit, Habitat for Humanity India, ठीक है। लाभ के लिए नहीं लगाई गई है, ये लोगों की हेल्प करने के लिए ये अप्लाई की गई है। आज का जो क्वेश्चन है वो क्या है? Who is known as the nice Trump? Nice Trump के नाम से किसको जानते हैं? बाकी क्वेश्चन हमने क्या क्या पढ़ने हैं? ब्रिक्स नेशंस के बारे में स्टडी करनी है, विक्रम साराभाई के बारे में हमने पढ़ना है, पीएनबी की टैगलाइन क्या है, और एक दो क्वेश्चन जो मैंने आप लोगों को वीडियो के अंदर बोले हैं वो आप लोगों ने कवर करने हैं। ये टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है ये आप लोगों को दिया गया है, आप लोग टेलीग्राम चैनल पर जाके सर्च करना at the rate Dev right way education, आप लोग को चैनल मिल जाएगा। और आप लोगों ने टारगेट बैच के अंदर स्टडी करनी है और मटेरियल लेना और क्विज करने हैं तो आप लोग इस लिंक पे जाके कवर कर सकते हैं, उसके अंदर जुड़ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.